प्रधानमंत्री बनने के बाद से ही नरेंद्र मोदी बिना नागा छात्रों से मन की बात करते रहे हैं। उन्हें इम्तिहान देने के तरीके समझाते रहे हैं। यहाँ भी संशय में सरकार नजर आती है। एक बार उन्होंने छात्रों को कठिन सवाल पहले सुलझाने की सलाह दे डाली थी, क्योंकि सरकार ने भी आते ही राम मंदिर, तीन तलाक, जम्मू कश्मीर जैसे कठिन सवाल हल किए। लेकिन जानकारों ने आसान सवाल पहले करने की नसीहत दी, लेकिन सरकार भूख, बेरोजगारी, महँगाई और शिक्षा जैसे आसान सवाल के जवाब देने से हमेशा बचती रही। ये संशय की स्थिति बारहवीं के छात्रों को भी भारी पड़ रही है। कहने को तो कहा गया कि छात्रों के नतीजे बहुत साफ पैमाने पर साफ गोई और तय वक्त के भीतर ऐलान किए जाएँ। जाहिर है कि सरकार के संशय की वजह से छात्र भी संशय की स्थिति में हैं। उनके नतीजे किस आधार पर घोषित किए जाएँगे? पिछली परफॉर्मेंस के आधार पर नतीजे घोषित करना भी उन छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होगा जो किन्हीं कारणों से पिछली परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए हैं। हालाँकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ कहा है कि छात्र के नतीजों से असंतुष्ट होने पर उसे दोबारा ऑफलाइन परीक्षा देने का मौका दिया जाए। लेकिन यहाँ ये भी कहा गया है कि उसे एक्जाम देने का मौका कब दिया जाएगा, ये कोरोना महामारी की स्थिति पर निर्भर होगा। यहाँ फिर छात्रों के सामने आगे दाखिले या नौकरियों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठने में अड़चन आएगी। फिलहाल ये तय हुआ है कि सीबीएसई बोर्ड की कमेटी इससे जुड़े पैमाने को अंतिम रूप देगी। सरकार के संशय की हालत तो ये है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को भी परीक्षा को लेकर राज्यों के शिक्षा मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता करने को कहा गया। हालाँकि एक दलील ये भी है कि केंद्र शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक के कोरोनाग्रस्त होने की वजह से ये फैसला लिया गया और फाइनली खुद मोदी जी ने कॉल लिया और सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द करने का फैसला लिया गया। बहरहाल अब नतीजे तय करने के सही तरीकों को लेकर तरह-तरह के मशवरे सामने आ रहे हैं, लेकिन स्थिति बिल्कुल साफ नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर संशय में सरकार इस कदर है कि बच्चों के भविष्य से जुड़े फैसले भी आखिरी मौके पर ही एक इवेंट की तरह लिए जाते हैं। सरकार के संशय की वजह से पूरे देश की तरह नई पीढ़ी भी संशय के हालात में है। Bureau report, APN.